प्यारे बच्चों, आज हम लोग सीखेंगे अक्षर ज्ञान। छोटे बच्चों के लिए, टू थ्री इयर्स बच्चों के लिए अक्षर ज्ञान सीखना बहुत ज़रूरी है। अक्षर को पहचानना भी ज़रूरी है। तो ये अ से लेकर अ तक का आधा पार्ट हम लोग यहाँ पे देखेंगे स्वर का, जिसको स्वर बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों को ये अक्षर ज्ञान ज़रूर बताएं, वीडियो देखकर वीडियो दिखाएं और उनको पढ़ाने की कोशिश करें और बताने का। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। यहाँ पे है अ, अ से होता है अनार। यहाँ पे लिखा हुआ है उसको पढ़ने के लिए, अ से अनार के मीठे दाने, जल्दी आओ इनको खाने। अ से अचार भी होता है और अ से अखबार भी होता है। आगे देखते हैं आ, आ से होता है आम। आ से आम मीठा ताज़ा, सभी फलों का है यह राजा। आ से आलू भी होता है, आ से आइसक्रीम भी होता है। फिर आगे है ई, ई से इमली, ई से इडली, ई से इमरती। और इसको पढ़ेंगे कैसे? ई से इमली बोलो कैसी, खट्टी मिट्टी टॉफ़ी जैसी। फिर हम लोग आगे देख रहे हैं इसको क्या है, आगे है ई, ये है, इसको बोलते हैं बड़ी ई। ई से होता है ईख। और इसको पढ़ेंगे कैसे? ई से ईख मुन्नी खाती, मीठी चीज उसे है भाती। ई से ईद भी होता है और ई से ईंट भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। आगे है ऊ, इसको छोटा ऊ भी बोलते हैं। और ऊ से उल्लू, ऊ से उश्तरा, ऊ से उपहार। और इसको हम यहाँ पे पढ़ेंगे, रीड करेंगे, ऊ से उल्लू रात में जागे, देख रोशनी डर कर भागे। फिर री, ऊ, बड़ा ऊ, सॉरी, ये फिर आ जाएगा बड़ा ऊ। बड़ा ऊ से हम लोग क्या पढ़ेंगे? ऊन। ऊ से ऊँट, ऊ से उदबिलाव। और इसको कैसे रीड करेंगे? ऊ से ऊन लाई है रानी, मेरी टोपी बुन दो नानी। फिर नेक्स्ट है री, री से ऋषि, ये ऋषि हैं। री से ऋषि वन में रहते, बात सदा अच्छी ही कहते।
री से ऋण भी हो जाएगा, री से ऋषभ भी होगा। तो ऐसे हम बच्चों को पढ़ाएँगे, अक्षर ज्ञान करना उनको सिखाएँगे और इसको पढ़ सकते हैं कि अ से अनार, आ से आम, ई से इमली, ई से ईख, ऊ से उल्लू, ऊ से ऊन, री से ऋषि। फिर आगे का जो भाग है उसको आपको अगले वीडियो मिलेगा। तब तक आप लोग बच्चे को दिखाइए वीडियो और उनको प्रैक्टिस कराइए कि प्रैक्टिस कराइए और ये जो भी वर्ड हैं, शब्द हैं, उनको बताइए कि अ से अनार होता है, अ से अचार होता है, अ से अखबार होता है। और इसको गाकर भी आप बता सकते हैं। अ से अनार के मीठे दाने, जल्दी आओ इनको खाने। ओके, फिर आप आप बोल सकते हैं कि आशे आम मीठा ताज़ा सभी फलों का है यह राजा। फिर ई से बोलते हैं, ई से इमली बोलो कैसी, खट्टी मीठी टॉफ़ी जैसी। फिर उसे ई से ईख मुन्नी खाती, मीठी चीज उसे है भाती। ऊ उसे उल्लू रात में जागे, देख रोशनी डर कर भागे। बड़ा ऊ बड़ा ऊ से होगा उसे ऊन लाई है रानी, मेरी टोपी बुंदो नानी। री री से ऋषि वन में रहते, बात सदा अच्छी ही कहते। फिर इसको हम लोग ऐसे ही पढ़ सकते हैं, अ से अनार, आ से आम, ई से इमली, बड़ी ई से ईख, ऊ से उल्लू, बड़ा ऊ से ऊन, री से ऋषि। तो बच्चे को आप लोग प्रैक्टिस कराइए और धीरे धीरे पढ़ाइए ताकि वो लोग अच्छे से ये अक्षर ज्ञान ले सके। ओके, धन्यवाद।